दोस्तों, आप सभी का Only Top Study में स्वागत है। डेली करंट अफेयर क्विज में आज हम देखेंगे 6 अगस्त की करंट अफेयर, जो कि सभी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण होती है। दोस्तों, डेली करंट अफेयर क्विज में मैं आपको डेली 10 मिनट में 20 करंट अफेयर के क्वेश्चन आंसर कवर कराता हूं, जो कि पूरे दिन की करंट अफेयर होती है और सभी एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट होती है। दोस्तों, अगर आप डेली करंट अफेयर क्विज देखना चाहते हैं तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, नीचे रेड कलर का बटन दिख रहा होगा, बेल आइकन को भी ऑन रखिएगा ताकि जैसे ही वीडियो अपलोड हो आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच जाए। दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ दिल से लाइक करिएगा और अपने सभी दोस्तों को ग्रुप में, भाई बहन को जरूर शेयर करिएगा जिनको 10 मिनट में 20 करंट अफेयर पढ़नी है। दोस्तों, वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपसे क्वेश्चन ऑफ द डे पूछता हूं, जिसका आंसर आप सभी को कमेंट बॉक्स में बताना होता है। और आज का क्वेश्चन है, पृथ्वी पर कितने अक्षांश रेखाएं हैं? तो जल्दी से आंसर बताइए दोस्तों, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो आज की वीडियो को शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, हाल ही में कृषि अवसंरचना कोष के उपयोग में कौन शीर्ष पर रहा है? दोस्तों जल्दी से आंसर बताइएगा, कौन सा राज्य रहा है यहाँ पर राइट आंसर। तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा आपका हरियाणा, यानी कि B is the right answer. ठीक है, चलिए दूसरा क्वेश्चन आता है, हाल ही में 3 दिवसीय मौद्रिक नीति समिति की बैठक कहाँ शुरू हुई है? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों सही आंसर क्या हो जाएगा? बिल्कुल सही, अगर आप लोगों ने यहाँ पर राइट आंसर किया है मुंबई, बिल्कुल सही है दोस्तों, सी राइट आंसर होगा इस क्वेश्चन का। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने मुख्तार रोबो अली को धार्मिक मामलों का मंत्री नियुक्त किया है? तो मेरे प्यारे दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल सोमालिया, या दोस्तों यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा बी। तो ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन बनता है कि हाल ही में रंजीत रथ को किस कंपनी का सीएमडी नियुक्त किया गया है? तो मेरे प्यारे दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल OIL का, यानी कि right answer is option D, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन दोस्तों हमारा आता है कि हाल ही में किस आ, सदन ने वन्य जीव संरक्षण संशोधन विधेयक 2021 को मंजूरी दी है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों ये। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा लोकसभा ने, यानी कि ए यहाँ पर दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा। तो ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में वोडाफोन आइडिया के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? दोस्तों इस क्वेश्चन का सही उत्तर रहेगा रविंदर ठक्कर, यानी कि right answer is option B, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन आता है, हाल ही में किस बैंक ने पुरानी कारों के लिए पेपरलेस ऋण की पेशकश करने के लिए रुपए के साथ साझेदारी की है? तो मेरे प्यारे दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा आ, बिल्कुल सही है, right answer is IndusInd bank, यानी कि ऑप्शन इज डी। तो ये आपको दोस्तों याद रखना है। अगला क्वेश्चन आता है, हाल ही में किसने पैकेजों की डिलीवरी के लिए भारतीय रेलवे के साथ करार किया है? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा, बिल्कुल ये क्या है दोस्तों, अमेजॉन ने, यानी कि राइट आंसर आपका यहाँ पर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आता है, हाल ही में गूगल द्वारा यातायात डेटा सार्वजनिक करने वाला भारत का पहला शहर कौन सा बना है? तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, जल्दी से आंसर बताइएगा इस क्वेश्चन का। इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा औरंगाबाद, यानी कि B is the right answer. अगला क्वेश्चन आता है, हाल ही में न्यायाधीश एन वी रमन ने नए चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया के पद के लिए किसके नाम की सिफारिश की है? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा जस्टिस यू यू ललित, यानी कि right answer is option C. ये आपको याद रखना है दोस्तों, अगर ये बन जाते हैं तो फिर आपको याद रखना ही पड़ेगा और याद, ये इंपॉर्टेंट भी है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य ने chief minister equal education relief assistance and grant योजना शुरू की है? तो दोस्तों ये क्या है, हरियाणा सरकार ने, यानी कि राइट आंसर आपका बी रहेगा इस क्वेश्चन का। अगला क्वेश्चन आता है, हाल ही में किसने केंद्रीय सतर्कता आयुक्त के रूप में शपथ ली है? दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? सुरेश एन पटेल ने, यानी कि बी इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहने वाला है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किसके द्वारा लिखित पुस्तक do different the untold Dhoni नामक पुस्तक का विमोचन किया गया है? दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा अमित सिन्हा और जय भट्टाचार्य, यानी कि दोनों ने ही किया दोस्तों, तो राइट आंसर इसका सी रहेगा, तो ये आपको याद रखना है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, फॉर्चून 500 की सूची में कौन सी कंपनी भारत में सबसे ऊपर है? दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा एल आई सी, यानी कि option A is the right answer. अगला क्वेश्चन आता है, हाल ही में किस राज्य ने 19 अरब डॉलर के वनस्पतिक तेल आयात में कटौती के लिए पाम ऑयल पर दांव लगाया है?
दोस्तों ये लगाया है किस राज्य ने? तेलंगाना ने, बिल्कुल सही है। तो right answer is option A, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में द लाइन नामक दुनिया का पहला वर्टिकल शहर कहाँ स्थापित किया जाएगा? बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों, ये बहुत ही इस टाइम चर्चा में है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा आ, बिल्कुल सही दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर सऊदी अरब रहेगा। ठीक है, right answer is option B, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में परिवहन मंत्री ने किस राज्य में छह राष्ट्रीय राजमार्ग परियोजनाओं का शुभारंभ किया है? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा आपका आ, बिल्कुल सही है, मध्य प्रदेश में, यानी कि A is the right answer. ठीक है भाई, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, विश्व स्तनपान सप्ताह 2022 का विषय क्या है? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या हो जाएगा? सी राइट आंसर, स्तनपान के लिए कदम बढ़ाएं, शिक्षित करें और समर्थन करें, ये आपका राइट आंसर रहेगा दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, विश्व का सबसे टिकाऊ हाइड्रोजन फ्यूल सेल किस विश्वविद्यालय के वैज्ञानिकों द्वारा विकसित किया गया है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल सही है दोस्तों, हांगकांग विज्ञान और प्रौद्योगिक विश्वविद्यालय, यानी कि राइट आंसर दोस्तों ए रहेगा इस क्वेश्चन का। ऑलराइट, अगला क्वेश्चन है, बच्चों को नियमित रूप से स्तनपान कराने पर जोर देने के लिए विश्व स्तनपान सप्ताह 2022 हर साल किस सप्ताह में मनाया जाता है? दोस्तों ये मनाया जाता है 1 से 7 अगस्त, यानी कि डी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। ऑलराइट, ये थे 20 क्वेश्चन। रिवीजन क्वेश्चन का आंसर आप सभी प्लीज़ कमेंट बॉक्स में आंसर जरूर बताया करें। ये कल की वीडियो का क्वेश्चन है और इसमें क्या है, चवालीसवां शतरंज ओलंपियाड किसने जीता? तो जल्दी से कमेंट बॉक्स में आंसर बता दीजिए और आज का जो क्वेश्चन ऑफ द डे है उसका आंसर भी आप लोगों को बताना है। और क्वेश्चन ऑफ द डे के बारे में दोस्तों और भी जितनी आपको नॉलेज पता है, पांचों लाइनों के नाम कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। पृथ्वी पर कितने अक्षांश रेखाएं हैं? तो 5 है दोस्तों, ये आपको याद रखना है। तो वीडियो को अगर आपने लाइक नहीं किया तो दोस्तों प्लीज़ लाइक जरूर कर दीजिएगा, शेयर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन रखिए ताकि वीडियो अपलोड होते ही आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच जाए। और 10 मिनट में 20 करंट अफेयर अपने सभी दोस्तों को, भाई को, बहन को, जो भी तैयारी कर रहे हैं उन तक सब तक पहुंचाने की कोशिश करें। Thank you so much, bye bye everyone, take care, मिलते हैं कल की वीडियो में।